जम्मू कश्मीर के Agriculture Secretary, जिनके पास एनिमल हस्बेंड्री का चार्ज भी है और जिनको लेकर पहले भी एक बार इसी तरीके का मामला जम्मू कश्मीर बैंक से जुड़ा हुआ बना था, नवीन चौधरी, उनके घर सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की टीम ने दस्तक दी है। ये रेड जो है जम्मू में, दिल्ली, मुंबई, दरभंगा, बिहार, जहां के नवीन चौधरी रहने वाले हैं, और तिरुवनंतपुरम, इन पांच जगहों पर इस समय रेड चल रही है। जम्मू में, दिल्ली में, मुंबई में, दरभंगा में, तिरुवनंतपुरम में। ये 9000 करोड़ चिनाब वैली पावर प्रोजेक्ट से जुड़ा हुआ मामला है। इस मामले में ये बताया जा रहा है, सूत्र ये बता रहे हैं कि जो allotment सेंट्रल गवर्नमेंट की गाइडलाइंस को फ्लाउट फ्लोट फ्लाउट करके आ, एक पावर प्रोजेक्ट कंपनी है, जिस कंपनी का नाम पटेल इंजीनियरिंग प्राइवेट लिमिटेड है, उस कंपनी को की गई थी। Patel engineering private limited Kiru hydroelectric project में इस समय सिविल वर्क्स देख रही है। उसके अलावा भी चिनाब वैली पावर प्रोजेक्ट्स के कई और प्रोजेक्ट हैं, जिन प्रोजेक्टों को लेकर इल्जाम ये है कि allotment के मामले में खुर्द बुर्द की गई है। हालांकि ये अभी तक आधिकारिक सूचना है, बड़ी बार सीबीआई की रेड्स इससे पहले भी हुई और जब इनिशियल जानकारी निकल के आई तो कहा गया कि जनाब ये रेड फला मामले में हो रही है, लेकिन जब रेड्स आगे बढ़ी तो पता चला कि ये उस मामले में नहीं, किसी और मामले में रेड्स हो रही हैं। आप ये भी जानते हैं कि इसी आईएएस ऑफिसर को लेकर यह भी कहा जाता है, हालांकि इसमें सच कितना है, हकीकत कितनी है, आ, वो पड़ताल के बाद पता चलेगा कि गवर्नर को जो डेढ़ डेढ़ सौ करोड़ की दो फाइलें, सत्यपाल मलिक ने जो अपने कार्यकाल में कहा था कि डेढ़ डेढ़ सौ करोड़ के दो ऑफर आए थे, जिसमें कहा गया था कि आप इन दो फाइल्स को क्लियर करें, आपको डेढ़ सौ डेढ़ सौ करोड़ इसमें मिलेगा। कहते हैं कि यह मामला भी चूंकि सीबीआई इसको इन्वेस्टिगेट कर रही है, उस मामले में भी बताया यह जा रहा है कि नवीन चौधरी का उस मामले में भी नाम है, है या नहीं है, इसकी पुष्टि सीबीआई के जो सोर्सेज हैं, हमारे जो सूत्र हैं, उन्होंने नहीं की है। लेकिन जितने भी जानकार हैं वो ये बताते हैं कि उस मामले में भी नवीन चौधरी से पूछताछ की जा सकती है। लेकिन फिलहाल आज का मामला जो है Chenab valley hydroelectric power projects को लेकर है। इसमें आपको याद होगा कि नवीन चौधरी को नॉमिनी चेयरमैन 19 जून 2019 को बनाया गया था और 22 नवंबर 2019 तक वो इसके nominee chairman Chenab valley power projects corporation के रहे थे। वहां पर पांच महीना रहे थे। किसने पांच महीने के लिए नवीन चौधरी को नॉमिनी चेयरमैन बनाया? क्यों नॉमिनी चेयरमैन बनाया गया? किस लिए नॉमिनी चेयरमैन बनाया गया? और आज अगर रेड्स हो रही हैं, इस समय अगर रेड्स हो रही हैं नवीन चौधरी के यहां, तो जिन लोगों ने नवीन चौधरी को पांच महीने के लिए nominee chairman Chenab valley power project का बनाया था, क्या उससे भी सवाल जवाब पूछा जाएगा कि आपने क्यों बनाया? और उसके बाद जो मेरी जानकारी है उसके मुताबिक चिनाब वैली पावर प्रोजेक्ट से जुड़े हुए एम के मित्तल जो कभी डायरेक्टर रहे हैं, उनके यहाँ भी रेड हो रहा है। अरुण कुमार, उनके यहाँ रेड्स हो रही हैं। एम एस बाबू एमडी हैं, उनके यहाँ रेड हो रही है। पटेल इंजीनियरिंग के हेड ऑफिस पर रेड्स हो रही हैं। और जो मेरे पास जानकारी है उसके मुताबिक सुबह साढ़े आठ बजे ये रेड शुरू हुई है और उसके बाद अभी भी रेड्स जो है वो चल रही हैं। जो नवीन चौधरी का निवास है जम्मू में, वहां पर रेड हुई है। उसके अलावा दरभंगा बिहार में जहां उनका घर है, वहां पर भी बताया ये जा रहा है कि रेड्स हो रही हैं। बताया ये भी जा रहा है कि पटेल इंजीनियरिंग को जो सिविल कॉन्ट्रैक्ट दिया गया उसमें कुछ इरेगुलरिटीज पाई गई हैं। अब ये किस हद तक सही है उसकी जानकारी, उसकी पुष्टि उस समय होगी जब सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन का हैंडआउट आएगा, जिसमें वो कैटेगोरिक और क्लियरली बताएंगे कि आज जो रेड्स हुई हैं वो किस मामले में हुई हैं। लेकिन अभी तक आधिकारिक सूत्रों से जो बात पता चली है कि 9000 करोड़ के चिनाब वैली पावर प्रोजेक्ट्स के allotment के मामले में जो खुर्द बुर्द की गई है, उस खुर्द बुर्द को लेकर यह रेड है और ये रेड नवीन चौधरी के यहां भी हुई है। हैरान करने वाली बात यह है कि जम्मू कश्मीर की सरकार जो जम्मू कश्मीर एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के, जम्मू कश्मीर पुलिस सर्विस और जम्मू कश्मीर रेवेन्यू सर्विस या जम्मू कश्मीर की किसी भी सर्विस से जुड़े हुए मुलाजमीन पर कार्रवाई करने में मिनट और सेकंड वेस्ट नहीं करती, वही सरकार आईएएस बाबुओं को लेकर सिर्फ ढिलाई ही नहीं बरतती, बल्कि उनको लंबी रस्सी देती है। लंबी रस्सी दे लंबी रस्सी क्यों देती है तो सरकार को पता होगा। इससे पहले भी जब इल्जाम लगे, आपको याद होगा गिरीश चंद्र मुर्मू के कार्यकाल में ये हुआ था, जब जम्मू कश्मीर बैंक से जुड़ा हुआ एक मामला बना था, उस मामले में भी ये कहा गया था कि वो जो पैसा लिया गया था या वो जो पैसा दिया गया था जो गलत तरीके से दिया गया था, उसमें भी नाम इसी आईएएस ऑफिसर का आया था। उस समय भी कोई कार्रवाई उनके खिलाफ नहीं हुई, कहा यह गया पैसा वापस दे दिया गया, मामला खत्म हो गया। लेकिन सवाल यहां पर यह पैदा होता है, अगर यही काम किसी जम्मू कश्मीर एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के ऑफिसर ने किया होता तो क्या उसको बख्शा जाता? क्या उसको बाहर का रास्ता नहीं दिखाया जाता? जिस तरीके से जम्मू कश्मीर की सरकार ने जम्मू कश्मीर में एंटी करप्शन को लेकर सरकारी बाबू को बाहर का रास्ता दिखाने का काम शुरू किया है, क्या उसके लिए सिर्फ और सिर्फ जम्मू कश्मीर के सिविल सर्वेंट जिम्मेदार हैं? क्या आईएएस बाबू जिम्मेदार नहीं? क्या उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी? और उसके बाद सिर्फ इतना ही नहीं, जो वक्त के हुक्मरान रहे, उन वक्त के हुक्मरानों के पास भी जब इन आईएएस ऑफिसरों की फाइलें गई तो उन वक्त के हुक्मरानों ने भी सैंक्शन फॉर प्रोसिक्यूशन देने से इनकार कर दिया। उसके बाद डीओपीटी में फाइल चली गई, वहां से फाइल वापस आ गई। तो कहने का यह मतलब है कि कोई भी सिस्टम में नहीं चाहता कि आईएएस बाबू के खिलाफ किसी किस्म की कोई कार्रवाई हो, कोई भी सिस्टम में नहीं चाहता कि आईएएस बाबू को जो है पेनलाइज किया जाए, आईएएस बाबू के खिलाफ भी सख्त कानूनी कार्रवाई हो, ताकि उनको ये लगे कि वो भी अकाउंटेबल है, उनके खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई हो सकती है। और ऐसा नहीं है कि उनको एक लंबी रस्सी दी जाएगी और जो, जो, जो भी कार्रवाई होनी होगी वो जम्मू कश्मीर के अफसरों के ऊपर ही कार्रवाई होगी। मैं और आप भी तमाशाइयों की तरह तालियां पीटते रहते हैं कि जनाब बड़ा अच्छा काम सरकार ने किया, छह जम्मू कश्मीर के अफसरों को सस्पेंड कर दिया। ये कोई भी नहीं सोचता कि जब करप्शन की बात आती है तो कितने एफआईआर आईएएस अफसरों के खिलाफ अभी तक पेंडिंग है, कितने एफआईआर सीबीआई में आईएएस अफसरों के खिलाफ पेंडिंग है, कितने आईएएस ऑफिसर ऐसे हैं जिनके घरों पर सीबीआई की छापे हुए, सीबीआई की छापेमारी हुई, उसके बाद आईएएस ऑफिसर ने खुद आकर क्लैरिफिकेशन दिया और कहा कि जनाब मैं तो बिल्कुल, मेरे खिलाफ जो भी कुछ हुआ उसमें सीबीआई ने मुझसे कोई पूछताछ नहीं की गई। ये अनहर्ड ऑफ है। ये सारी चीजें जम्मू कश्मीर में होती हैं और ये क्यों होती हैं, ये किस लिए होती हैं, ये जम्मू कश्मीर के बाबुओं को पता होगा। लेकिन आज सीबीआई ने रेड की है और इस रेड में साफ तौर पर नाम निकलकर नवीन चौधरी का आ रहा है, एम के मित्तल, अरुण कुमार, एम एस बाबू, इनके नाम निकल के आ रहे हैं जिनके घरों पर रेड हुई है। रेड के बाद सीबीआई को मिलता क्या है, अगर कुछ बड़ा होगा तो आपके साथ जरूर शेयर करेंगे।